हेलो गाइस, आज है 22 जनवरी, यानी शादी के दूसरे दिन का vlog है। जैसे हमारे 21 जनवरी को शादी थी, हम तो सुबह जल्दी आए थे छः बजे के समथिंग। थोड़ी देर दिन में सोए, फिर उठ के थोड़ा रेस्ट वगैरह करके खाना वाना खा के फिर शाम का टाइम है जब दीपक जला रहे हैं, क्योंकि फिर से दिवाली मना रहे हैं सभी, तो हम लोग भी क्यों पीछे रहें। तो हमने जैसे कि पाँच दीपक जलाए थे और जैसे दो घर पे पाँच जलाए थे, तो मैंने एक जैसे बीच में चौक में रख दिया। जैसे हमारा ये रेंटल घर है तो हमारा ये एक छोटा गेट बना रखा है इन्होंने हमारे रूम के मतलब आगे की साइड में। ये थोड़ी सी जगह है जहाँ पे मैंने पेड़ वगैरह रख रखे हैं, तो बाथरूम वगैरह भी बाहर की साइड ही है। तो यहाँ पे मैंने जैसे पांच दीपक जलाए तो चार बाहर जला दिए हैं मैंने गेट के पास में, और एक जैसे वॉशिंग मशीन पड़ी है बाहर उसके ऊपर रख दिया है, और एक ये मेरा अंदर रख दिया है। जैसे किचन की ये जो मतलब दीवार है वो है ये, क्योंकि किचन की पूरी ऊपर तक दीवार नहीं है, अलग से पार्टीशन करने के लिए छोटी दीवार रख रखी है। उसके पास में ही ना यहाँ पे मंदिर था हमारे, तो मंदिर में भी दीपक जलाने गए घी का। घर में मैंने जैसे कि जो मतलब सरसों का तेल से जला सकते हो, या फिर जैसे कि आप जो सैसमे ऑयल होता है उससे जला सकते हो। तो हमने जैसे कि सरसों के तेल के जलाए थे, और यहाँ पे जो मंदिर है इतना अच्छा सज रखा था, तो यहाँ में हमने घी के दीपक जलाए। उसके बाद में हम गए पास में ही एक और बालाजी का मंदिर था, तो इस दिन मंगलवार भी था तो हमने सोचा यहाँ पे जला देते हैं। सॉरी सब सोमवार या मंगलवार था, तो हमने यहाँ पे भी जला के इतना अच्छा तरीके से सजा रखा था ये बालाजी पे। हम यहाँ पे हर शनिवार को आते हैं। तो यहाँ पे डांस वगैरह चल रहा था, भजन चल रहे थे, यहाँ पे सब नाच रहे थे धुन में। और ये हमारी गली का व्यू है, सबने लाइटें वगैरह तो ऐसी लगा रखी थी जैसे दिवाली ही हो, सबने लाइटें वगैरह लगाई थी, बहुत इन्जॉय किया। उसके बाद शाम को मैंने बर्तन साफ़ करे, इतना ठंडा पानी हो रहा है ना कि राम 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 करके हमने दीप जो बर्तन है वो धोए हैं। उसके बाद मैंने खाने में बनाया था आज पराठे बनाए थे, सिंपल पराठे बनाए थे, और जो काले चने होते हैं ग्रेवी वाली उसकी सब्ज़ी बनाई थी, और साथ में चावल बना लिए थे थोड़े से। तो बहुत ही टेस्टी कॉम्बो होता है, आप एक बार बना के देखिएगा, इतना टेस्टी लगेगा आपको। और मेरे vlog आपको वॉइस ओवर में अच्छे लगते हैं या फिर नॉर्मल ओरिजिनल आवाज़ में, आप मुझे बताइएगा कमेंट।